नमस्कार मेरा नाम है रुद्वेपोसाश सेंगुप्तो और मैं आज का जो ICSC का क्लास नाइन का जो क्लास मैंने एक क्लास साथ दो क्लास किया था उसके बात से स्टार्ट करने वाला हूँ इसका मतलब मैं लूप के बारे में डिस्कास करने वाला हूँ लूप के बारे में या फिर जो सीरीज है प्राइम नमबर है वो सारे के चीज़ों के बारे में मैं डिस्कास करने वाला हूँ तो चलिए हम डिस्कासन सुरू करते हैं तो पहले मैं नेट बिंस को ओपन कर लेता हूँ जबकि ICST में ब्लू जेम में काम किया जाता है वो भी एक ID है यह भी एक ID है तो मैं इससे ही काम चला लेता हूँ तो इसको से साथ कुछ किया हुआ है इसको डिलीट कर देता हूँ और उसके बाद मैं काम के शुरूबात करता हूँ किया तो इसको भी डिलीट कर देता हूँ इस सारे के सारे को डिलीट कर देता हुच तो इसमें जो भी पेजेंट है जो भी स्टूडेंट पेजेंट है उसको यहाँ पे वेलकाम है तो कुछ स्टूडेंट से मैं बात करना चाहूंगा जैसे कि यहाँ पे है साकीव नाम का है उसका उसका कोण सा क्रास में परते कि इसेज़्यार किसकर कोण सेफ अब बातने सरच्राछ आप क्όσक्त क लास में पढ़ते हैं इसका मतलब आप बहुर में रहते हैं तीक है मोचीता को मैं पहचानता हूँ और गालक्सी एसक्स आप कास्स्कीं परते हैं उल्फि आप कोई जबाब एजिए इसका नहीं तो मुझे आपको निकालना पड़ेगा आप गॉण क्लास में बढ़ते हैं Galaxy A6 यहां पर आपने वही नाम डाला है हलो आप कौन से क्लास में बढ़ते हैं क्लास कौन सा है आपका आप अगर बता नहीं सकते तो आप लिख के बताईए फिर भी चलेगा ठीक है तो ठीक है मैं सभी को म्यूट कर देता हूँ फिर से और यहां पर हमारा क्लास स्टार्ट होगा तो पहला काम हम एक करेंगे कि हम जो नंबर इंपूट लेंगे उसको हम देखेंगे इसका मतलब ऐसा हुआ कि अगर मालिजी हमने कुछ ऐसा नंबर इंपूट ले लिया तो फिर उसको इस तरह से दिखाएगा इस तरह से दिखाएगा तो इसको कैसे किया जाता है इसके बारे में एक मैथामिटिक्स है तो हम पेंट में चले जाते हैं पेंट में चले जाते हैं और एक नंबर ले लेते हैं कोई भी नंबर यही कोई यह वाला नंबर ले ले लेते हैं और इसको उल्टा करके ऐसा होगा 8-3-6-9 तो एक ऐसे होगा तो पहले तो मेरा एक नंबर है 9-6-3-8 और इस नंबर को हम एक काम करते हैं कि 10 से divisible करते हैं तो 10 से अगर divisible करेंगे तो फिर इस उपर में यहाँ पे कौन सा character जाएगा यह हमको सोचना परेगा तो इसमें 9-6-3 जाएगा और इसमें 10 से divisible करने के बाद इसमें 9-6-3-0 होगा और इसमें 8 रह जाएगा और फिर से अगर हम 9-6-3 को divisible करेंगे 10 से 10 से divisible करेंगे तो फिर इसमें फिर से 9-6 होगा और यहाँ पे 9-6-0 होगा और इसमें 3 रह जाएगा और फिर से हम अगर 9-6 जो character है उसको divisible करेंगे 10 से तो फिर इसमें 9 हो जाएगा यहाँ पे 90 हो जाएगा और यहाँ पे 6 रह जाएगा और फिर से हम अगर 9 को divisible करेंगे ओही 10 से तो फिर इसमें 0 आएगा और यहाँ पे 9 आएगा साइद कुछ उपर होगा 9 आएगा और यहाँ पे 0 आजाएगा तो जब भी यहाँ पे 0 वाला चीज आजाएगा जीरो वाला चीज तो फिर हम इसको स्टॉप कर देंगे तो जब भी जो पोसेंट थे और स्टॉप कर देंगा रिमाइंडर को अगर उल्टे दिख से लिया जाए या फिर सीधे दिख से लिया जाए कुछ भी दिख से लिया जाए तो फिर इसमें ऐसा ही आएगा कि इसको इस दिख से लिया जाए तो ऐसा आएगा और इसको अगर इस दिख से लिया जाए तो फिर ऐसा आएगा तो फिर यह जो नंबर है यह नंबर जो हमने डाला है जो हमने पूछा था कि 9, 6, 3, 8 इसका साम भी आ सकते है कि 9, 6, 3, 8 इक्वाल टू 9, 9, 18, 18, 26 तो यह जो हमने आपको समझाया यह क्या समझ में आ चुका है आपको हाँ अलो सुनाई नहीं देदा है जी जी आ चुका है आ चुका है तो हम उतने देर तक एक आंटिनू करना परेगा जितने देर तक हमको जीरो नहीं आता जितने देर तक हमको जीरो नहीं आता उतने देर तक हमको कांटिनू करना परेगा और इसमें कोई फ्रेक्शन वाला पार्ट नहीं है कि इसमेल या फ्रेक्शन वाला पार्ट नहीं है पुरा का पुरा इंटिजर वैलू है यहीं सोच के हमको काम करना परेगा तो यहां पर हम वही नमबर ले लेते हैं और उसके बाद यहां पर एक एम वेरियेबर ले ले लेते हैं उसमें एन को कॉपी कर लेते हैं उसके बाद एक वाईल लूप इस्तिमाल करते हैं जब तक एम बाला चीज जीरो से जादा है इसका मतलब जीरो से जादा है नेगेटिव नहीं है और उसमें जो क्यूब बाला चीज है जो हमारा कोसेंट है उसको हम ऐसे करेंगे कि एम पासेंटेज टेन होना चाहिए और हम उसको प्रिंट भी करेंगे कि क्या होता है एक क्यूब वाला चीज तो हम यहाँ पे सिंपल सी क्यूब को प्रिंट कर देंगे और यहाँ पे जो एम है उसको एम से ही टेन से डिविजिबल कर देते हैं तो इसको अगर रान करेंगे तो देखिए कि इसको रान करेंगे तो यहाँ पे चला आया है दिखाई नहीं दे रहा है यह हो गया इसका मतलब यह उल्टे हिसाब से आ चुका है आप इसको अगर हमको साम करना है तो हम यहाँ पे एक वेरीबल ले लेते हैं कि साम माल लो हमको साम भे करना है तो साम वेरीबल ले लेते हैं और सीदी सीदी बात में sum plus equal to q डाल देते हैं और उसके बात यहाँ पे हम लिख देते हैं कि जो English word है उसमें लिख देते हैं English word में लिख देते हैं कि भाईया sum of digit sum of digit n क्योंकि m तो 0 हो चुका है इक्वाल टू sum of digit m equal to sum तो इसको रान कर देते हैं और इसमें दिखाए दे रहा है कि था 26 आ चुका है यही देखे आ चुका है समझ में आया या नहीं समझ में आया एक यह समझ में आ चुके हैं आप लोगों को या किसी को दिकत है तो अपर चुके थे नोटबुक में प्लीज लिख लिजिए नोटबुक को लेकर बैटना परेका क्लास में आप पताया था आगर नहीं बता तो बता देते हैं कि इसको नोटबुक में लिख लिजिए क्योंकि आपको में अभी होमवाक दूंगा और उसका रेजल जानना चाहूंगा ठीक है तो इसको लिख लीजिए है ठीक है सेर्भ और और यह भी लिख लीजिए ए वाला हमको नहीं चाहिए इस दिख से नहीं आ रहा है इस दिख से आ रहा है तो इससे हो जाएगा काम इसको पहले लिख लीजिए जो mathematical जो calculation है इसको पहले लिख लीजिए रिवार्स को मैं 0 मान लेता हूँ ठीक है तो रिवार्स को मैं 0 मान लेता हूँ और उसके बाद रिवार्स is equal to reverse into 10 plus q ले लेता हूँ इसका मतलब यहाँ पहर रिवार्स r लिख लेता हूँ उतना नहीं लिखता ठीक है r equal to 0 into 10 plus 9 तो कितना होगा 9 होगा और यह वाला 9 कहां से आया है यहां से यह वाला 9 आया है उसके बाद हम फिर से काम करते हैं कि r equal to 9 into 10 plus 6 तो 96 हो जाता है और यह वाला 6 कहां से आया है यहां से आया है उसके बाद हम लिख लेते है r equal to 96 into 10 plus 3 तो कितना होगा 963 होगा और यह वाला 3 कहां से आया है कि भाईया यहां से आया है तो मेरा थोड़ा कट गया मैं थोड़ा कट चुका है तो मैं क्या करूँ इसको ऐसे कुछ ले लेता हूं ठीक है ज्यादा हो गया ज्यादा हो गया इसको ऐसे ले लेता हूं इसको ऐसे और इसको ऐसे चेकिए और उसके बाद फिरसे आर इकोल तो 963 x 10 प्लास 8 इसका मतलब 963 8 यही होता है तो इस नंबर को इस से भी रिपेजन किया जा सकता है लेकिन हम यहाँ पे इस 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 लाइन से चल रहे हैं हमने आपको बताया कि हम इस लाइन से चल रहे हैं तो इस लाइन के हिसाब से यहाँ पे क्या होता है r equal to 0 into 10 plus 8 equal to 8 उसके बाद r equal to 8 into 10 plus 3 इसका मतलब 83 इसके बाद r is equal to 83 into 10 plus 6 इसका मतलब 8 3 6 sorry 8 3 6 इसके बाद r is equal to 8 3 6 into 10 plus 9 इसका मतलब 8 3 6 9 तो हमने यहाँ पे दो काम किया है जो इसका मतलब यही not equal to होता है यह जो equal to sign वाला हम ले लेते हैं और इसको not वाला में को लिक लेते हैं यहाँ पे साहते not समझाएगा तो इसमें हमने जो नंबर लिया था वो 9638 था और उसका करके हमने पाया 8 3 6 9 तो यह दोनों का दोनों सेम में नहीं है इसका मतलब यह palindrome नहीं है इसका मतलब यही हुआ के यह not palindrome है तो इसको भी हम apply करना चाहेंगे के यह sorry यहाँ पर मोटा कर लेते हैं यह not palindrome क्या है palindrome का मतलब होता है ऐसा कोई madam M, A, D, A, M इसको उल्टा किया जाए तो भी madam ही आएगा M, A, D, A, M और ज्यादा अच्छा तरग से किया जाए अगर मैं 2, 5, 2 ले लेता हूँ तो इसका उल्टा करके 2, 5, 2 ही आएगा तो A palindrome word है या palindrome number है A number है और A word है A 13 number A 13 word तो इसका जानकारी होना बहुत ही जोड़ी होता है तो मैंने इसको समझाना थोड़ा बहुत चाहा तो इसको ठीक तरह से notebook में लिख लीजिए और अगर किसी को लिखना हो गया है तो बताना के लिखना हो गया है मैं फिर से start करूँगा अगर के लिखना हो गया है आपका हो चुका है सोनक? आज ठीक है तो और जो है आदमी ओर यूट्यूब चे लिख लेना या फिर लिख चुका है साइद तो इसमें मैंने जो नमबर डाला था उसको साम आप डिजिट करके साम आ चुका है इसना देर तक मैंने बता दिया आप रिवार्स के बात आई तो मैंने यह वाला इक्वेशन यहाँ पे डाला है यह वाला इक्वेशन यहाँ पे डाला है रिवार्स के लिए यह वाला इक्वेशन हमने डाला है तो ठीक है यहाँ पर एक reverse लाए ले लेते है reverse equal to 0 और reverse equal to reverse into 10 plus Q तो इस पर उसी को ही लिख लेते हैं sum को हमका ज़ुड़त नहीं है reverse equal to reverse into 10 plus Q और sum का ज़ुड़त नहीं है तो इसमें लिख लेते हैं reverse of digit N is equal to reverse डाल दिया इस पर आन कर देते हैं तो यह reverse आ चुका है उल्टा आ चुका है तो इसमें input का input लेने का काम भी हम कर लेते हैं थोड़े बहुत input लेने का तो इसलिए यहाँ पर एक काम करते हैं सीधी सी बात है हम लिख लेते हैं के enter a number इसमें लिख लेते हैं के एक number डालो भाईया एंटर एक number आपको डालना है और इसको डालने के लिए आपको input बाला जो input stream है उसको लेना परेगा जैसे तो इसमें लिखना परेगा के स्कैनर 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 और इसका एक object बाहना परेगा स्कैनर में है या BCA में है तो उसमें लिखना परेगा के system.in इसमें हमने system.in जो basic classes को call किया है और इसमें हम लिख लेते हैं वही object जो हमने बनाया है इसका next integer वाला part ले लेते हैं और यहां पर देख लेना के यहां पर यह जो header file है इसको यह ले चुका है कि Java utility क्या अंदस क्या ना तब हम फिर से run करते हैं तो इसमें हम डाल देते हैं कि 3060 तो इसका उल्टा हो गया 0603 तो इसका reverse हो गया 0603 ऐसा reverse हो गया तो इसमें फिर से हम डाल देते हैं कोई 36a वाला डाल देते हैं जीरो और इसका उल्टा भी ऐसा हो गया इच्छा सही है या गल गल गलत है सुनाई नहीं देया तो ठीक है लगता है कि आपने सही बोला महुचिता आपको सही लगता है या गलता लगता है महुचिता आपको सुनाई दे रहा है क्या हाँ हाँ इस सही है या गलत है सही है तो आप नोट बुक में लिख लीजिए प्लीज हाँ जरूर जरूर मैं देख लेता हूं क्या भेजा है आपने इसको लिख लीजिए फिज में देखता हूं ठीक है इसको छोड़ा करें देखता हूं आपने नहीं देखा है दे रहा है कहां पर भेजा है कहां पर भेजा है आपने आपने कहां पर भेजा है मुझे दिखा ही नहीं दे रहा है आप यूट मेरा पास्नल लंबर पर भेज सकते हैं यहां पर गूप में भी भेज सकते हैं यहां पर नहीं दिखा है दे रहा है तो फिर से भेज देना हाँ आपने फाइल का इस्तिमल किया फाइल टांसपर का ठीक है कोई बात में आप जानते हैं जूम के बारे में बहुत कुछ लेकिन हम यूज नहीं करना चाहते हैं तो आपको क्या चाहिए आपको वही रिवास बाला प्रोग्राम आपने करके डाला है नेक्स इंटी नॉम बॉर नॉट इसको अगर डालेंगे तो फिर इरोर हो सकता है देख लीजिए अगर नॉट इसका मतलब इक्वाल टू जिरो लेकिन टी को अपने डाला है नंबर के और इसमें रिवास ठीक है ख्यों का अपका प्रोग्राम काम कते हैं और इसमें डाल देता है किらい कोई नम बात हाँ आप काम करते है ठीक है है ठीक है ठीक ट्रीक डाला है अपने थैंक यू सुनौर् अब को जिसको लिखी लिख लीजी यह लिखने लthinkे बाद आपको काम ही कर ना है के पेलिंड्रोम है या नहीं इसको चेक करना है कैसे करेंगे आप बताएंगे पेलिंड्रॉम है या नहीं है इसको चेक करना है तो कैसे करेंगे आप बताएंगे पहले हम रिवर्स को देख लेंगे और अगर दोनों नमबर जो रिवर्स है और अप करके दिखाएए आप करिए नोट बुक में पहले करिए ठीक है उसके बाद तो इसको हम मिटा देते हैं इसको मिटा के हम लिख लेते हैं इप अगर रिवर्स इक्वाल टू एन हो चुका है तो फिर यह जो नमबर है यह पैलिंड्रॉम है और अगर नहीं हो चुका है एल्स पार्ट में डाल देते हैं तो ए नोट पैलिंड्रॉम है तो इसमें नमबर को भी मेंशन कर देते हैं के रिवास नमबर पैलिंड्रॉम नमबर है और इसमें हम लिख लेते हैं के एन नमबर नोट पैलिंड्रॉम है ठीक है प्रेश डाल देते हैं देखने में आसानी होगी तो इसमें हम एक number डालते हैं 369 तो यह not palindrome number है और अगर हम डालते हैं के ऐसा कुछ तो यह not palindrome number है तो पिर हम डालते हैं 2442 तो यह palindrome number है समझ में आचुके है यह네요 आचुका है है कि a game समय में आ चुके है या नहीं आ चुके है जी जी आघ है समय से थी के तो लिख लीजिए अ कि अ ये वाला नहीं चाहिए इस नहीं चाहिए इता है को है और शॉचाएगा भाष्ट लिया लिख लिख लिया छोटा गड़ देता हूं लिख लीजिए अब जो नमबर देंगे उसको हम sound के तो इस्तिमाल नहीं कर सकते लेकिन हम उसको pronounce करेंगे जैसे कि हमने डाल गया के 1, 2, 1 तो ऐसे बताएगा 1, 2, 1, O, N, 1, T, W, O, N, 1 इसको करके दिखाएए कोई जो भी नमबर डालेंगे उसको उल्टा दिक से परके दिखाएगा इसका मतलब है हुआ कि अगर मैं डालता हूँ के यह साथ तो इसको परके दिखाएगा 6, 2, 1 ऐसे ऐसे इसको पुना उसेंशन करेगा, पुना उसेंशन नहीं होगा, मैं उसको साउंड करिस्तमल नहीं करना चाहता हूँ, कम्प्लेक्स हो जाएगा तो उसको दिखाएगा कि 6, S, I, 6, T, W, O, 2, N, 1, ऐसका करके दिखाएए तो साइद आप लोग ने लिख लिया है, तो मैं इस सारे चीज को यहां से मिटा देता हूं और यह वाला भी मुझे नहीं चाहिए तो इसको भी मीटा देता हूँ… यहाँ पे पुणाउसेंशन होगा तो पुणाउसेंशन यहाँ पे करेंगे तो ज्यादा बहरा हो जाएगा तो इसकालिये मैं एक वाला लेता हूँ के पी वाला एक फांग्शान बना लेता हूं koan p पो na na mi yo मैं इंगलिज में कच्चा हूं हां तो मैं Google से पूछलेता हूं ऑर क्या होता है a penounsation का English P ro看看 na here इसमें अ इतर से बताँ। प्रो एफिर पामले लया तो इसको पेस्ट कर देते पूनाउंशेशन और इसमें इनभर आएगा और इसको पुनाउंस करेगा और इस ट्रिंग वाला होगा रस्ट्याटिक होगा इसका मतलब इसके लिए अब्जेक्ट केट करने की जरूरत नहीं पढ़ेगा इस ट्रिंग तो ऐसे ठीक है पुनाउंसेशन ऐसा हो चुका है अब हो चुका है तो इसमें जो भी नमबर डालेंगे उसको पुनाउंस करके इसमें डाल देंगे वो पी करके इसमें डाल देंगे के पुनाउंसेशन कर दो उसका भाईया पुनाउंस कर दो उसको और वो क्यू वाला नमबर है और उस्के बाद यहाँ पर ओ प्री को प्रिंट करेंगे जो भी नंबर हमको उब हाँ पर मालूमात होगा हुसको ओ पर आफ फर यहाँ पर प्रिंट कर देंगे पुनाऊश कर देंगे तो ऐसा हमने कर दिया आप यहांपे स्वी स्टेट्मेन ले लेते हैं स्टेट्मेन ले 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 लेते हैं जो n के उपर है अबर case अगर 0 होता है तो इसमें return का बक्त है तो इसमें एक string ले ले लेते हैं एस जो नाल है नाल का मतलब कुछ भी नहीं है तो एस में जिरो डालेंगे जिरो और उसके बाद ब्रेक हो जाएगा स्वी स्टेट्मेंट के बारे में हमने पहले क्लास में बता दिया था तो इसलिए हम नहीं बताएंगे तो स्वीच के बारे में हमने बता दिया था तो हम नहीं बताएंगे तो इसको जीरो वान जीरो जीरो वान टू थ्री फॉर फाइव शीक्स सेवेन एट नाइन 10 और एक डिफल्ट ले लेते हैं डिफल्ट की जवराती नहीं परेगा फिर भी ले ले लेते हैं कि system.out.println रोंग इसका जवराती नहीं परेगा फिर भी आम ले ले लेते हैं उसके बाद वही रिटान कर देगा s को r e t u r n रिटान कर देगा s को तो इसमें पहले तो 0 था उसके बाद हमने यहां पर 1 डाल दिया और यहां पर हमने लिख दिया के o n e 1 उसके बाद 2 डाल दिया और पर लिख दिया टी डाबलू ओ टू फांक्सान एक पार्ट होता है कि बहुत ज़्यादा बड़ा प्रग्राम हो जाता है तो उसको पार्ट में डिविजबल करने लेने का नामी फांक्सान है और कुछ नहीं है और कुछ नहीं है और इसमें 4 a4 u r और इसमें 5 a5 b e और इसमें 6 s x और इसमें 7 अगा थोड़ा कॉंप्लेक्स लागे तो मुझे बाता ना थिक है तो मैं फांक्सान इूस नहीं करूंगा ठीक है वो उसको डाल दूंगा उहां पर ही डाल दूंगा और 8 e i g h 8 और इसमें a 9 a 9 और इसमें 10 का तो कोई सवाल ही नहीं हुचती कि कोई decimal number system में 9 नहीं होता है हो गया मेरा काम और उसके बाद यह पुनाउंसेशन यहां पर नहीं करेंगे तो इसको काट कर लेते हैं और यहां पर डाल देते हैं और इसमें जो भी हम लेंगे उसको पी में पी जो भी होगा उसको पी के साथ प्लास कर दिया जाएगा इसका मतलब पी प्लास और पहले में जो होगा ओ ऐसा होगा कि पी जो हे ओ कुछ भी नहीं होगा ओ एम्टी होगा और उसके बाद पी के साथ उसको जोड दिया जाएगा हो गया मेरा काम हुसको आइसके सीधा हिसाब से कर लिया अप देखें इसको रान करते हैं और इसमें लिख लेते हैं को है व्श्च victories और इसमें बतर आये 632 इसमें पेज डालना जोड़ी है तो इसमें हम पेज डाल लेते हैं तो एक पेंस भी डाल लेते हैं तो आप यहां पे साथ हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1 और अगर हम ऐसा डालेंगे के 3200 तो फिर 0032 हो गया हां कुछ सवाल है तो पूछना साहिए आपको पूछ सकते है कि यहां पर हमने सिंपल सी स्वी स्टेटमेंट का यूज किया है एक पुनाउस करेंगा नंबर को और रोस्टिंग डिटर्न कर देगा ऐसा ही कर दिया है उसको यहां पर करने के बात यहां पर इसको एनाउस किया है कि कुछ सवाल है तो पूछ सकते हैं मोचिता आपको क्या सवाल है कुछ नहीं तो आप आपका काम में इसको सीधे तरीक से बताना इसका मतलब 2300 को 2300 भी बताएगा 00232 नहीं बताएगा 2300 को 2300 भी बताएगा तो कैसे किया जाए हाँ सच में कर सकते हैं इसमें MP3 साउंड लगेगा 1234 से MP3 साउंड लगेगा उसके बाद जाबा का साउंड का कुछ फंक्शन को इस्तिमाल करके करना भी पॉसिबल है लेकिन वह आपका सिलेवास में नहीं है वह कंप्लेक्स हो जाएगा नाइन का लिए और 12 के लिए ठीक है या फिर बी-सी-ए के लिए इसलिए मैं उसको नहीं दिखा रहा हूं ठीक है कि को कि आप कि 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 यहां पर अगार हम लॉजिक इस्तिमाल करें तो बहुत कुछ कर सकता है यहां फिर लॉजिक इस्तिमाल नहीं करें तो फिर अ अ अ डॉट रिभास आरी नहीं है साइड तो लॉजिक इस्तिमाल कर लेते थीक है त्रींग डॉट रिभास अस्ति आरा यंजी डॉट आरी नहीं है ठीक है तो लॉजिक यूज करेंगे ठीक है तो आपको अगर एक क्वाइन दिया गया है तो बताया गया है कि क्वाइन को हेडी ले आना है जबकि नहीं आपको एक एक मोबाइल दिया गया है जो मोबाइल को सीधा करना है इसका मतलब बताऊ या फिर एक बॉक्स दिया गया है उसको कि उल्टा करना परेगा आपको two time उल्टा करना परेगा या logical operator का double करना परेगा इसको plus minus minus करके दो बर करेगा तो plus आ जाएगा उसी तरह तो उसी तरह हम इसको दोनो time कर लेते हैं यहां पर भी एक time कर लेते हैं और यहां पर aim पर हमने लिया था और वहां पर number को store करने के लिए हमने यहां पर एक काम कर लेते हैं कि int n1 number ले लेते हैं is equal to zero reverse बाला logic इस्तिमाल कर लेते हैं और इसमें reverse बाला logic A था कि n1 is equal to n1 into 10 plus q तो reverse हो चुका है उसके बाद n1 को डाल देते हैं यहां पर n1 m पर है तो m is equal to n1 डाल देते हैं फिर से तो अब साइद काम बन जाएगा 25030 25030 नहीं आया लास्ट बाला जी दो नहीं आया क्योंके उसको इसको बहुत की बाला जी दो नहीं आया क्योंके mathematics में फास्ट में जीरोका कोई भालू नहीं है तो ए ए कि रो है इसको भी निब्टा जा सकता है ए ए एक जरीए हैं तो हम 123589 नहीं हो जारा है ठीक है तो उसको दोबर उल्टा किया तो सिधा हो गया और पुना उसकर के वो आ चुका है जैसे कि इसको अगर 121,23,589 यह भी किया जा सकता है लेकिन यह सिलेबस में नहीं है यह भी किया जा सकता है ठीक है तो साइथ थोड़ा कॉंपलेक्स हो गया मेरा प्रोग्राम थोड़ा ज्यादा हो गया लु़ए को छोटा करके दिखा देता हूं है पहले पुरा का पुरा जो है इसको ठोरा चोटा या छोटा तो को पुरा कर एसा है फिर ऐसा है और वाला तो मैंने बताई दिया और उसको आ चुका है और अगर हमको यह करना ही है कि हम जिरो को भी ले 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 तो उसको भी हम कर सकते हैं कैसे करेंगे यह हम बता देंगे कि आपको बता देते हैं कि थोड़ा कॉंप्लेक्स करेंगे यह फिर इससे इससे ही हो जाएगा थोड़ा कॉंप्लेक्स करेंगे कि इसको तो इसमें एक मुश्किल है कि हमने 2300 डाला तो फिर 23 दिखाए दे रहा है 20 नहीं दिखाए दे रहा है ठीक है तो 2 3 0 0 डाला तो इसको नहीं दिखाए दे रहा है और 0 वाला part नहीं दिखाए दे रहा है इसको array में लेने से दिखाए देगा तो इसको छोड़ देते हैं और इसको हम कॉपी कर लेते हैं और इसको हम आपको दे देते हैं इसको आपको डाल देते हैं इसको सेफ कर लेते हैं 1.txt नाम से सेफ करके आपको हम गूप में डाल देते हैं और जो गूप है हमारा उसमें डाल देते हैं यहां पर गूप है तो यहां पर आइसे सी जाबा का जो ग्रूप है इसमें डाल देते हैं डॉकुमेंट को करके कहां पे गया डेक्स्टॉप में डेक्स्टॉप में डाल दिया हमें ठीक है और साइद में यहां पे होली चाइल का जो कॉंप्यूटर का ग्रूप है यहां पर भी डाल देता हूं, इसमें भी साहद कोई है तो ले लेंगे, हो गया, अब हमको और बी सजाद दर्दर काम करना है, तो इसको सब को, सब के सब को मैं मिटा देता हूं, सब के सब मिटा दिया, और कुछ सिखना है हमको, तो हमें माल्टिपिकाश्टन सिकना है हो सएथ हमने नहीं सिकाया था, ठीके ? छिकाया था क्या माल्टि पिकाशन आपको porti है, मैल्टिपिकाशन टेबल, हा या फिन इबेन नंबहे, जा शादे सादे जो जो होता है, 크 आपको ने सर्भ वो दिखाये आँ ढूंस्टरॉंग नहीं आता है का i am sponsorship किसको कहा जाता आम्स्ट्रॉंग उसी को कहा जाता है कि हम अगर एक नमबर ले ले एक नमबर ले ले कि उसमें डाल दे 153 तो उसका 1 का रूट ओबा 3 करके उसके साथ 5 का रूट ओबा 3 करके और उसके साथ 3 का रूट ओबा 3 करके इसका मतला 1 plus 125 plus 27 is equal to 153 होता है तो इसको आम्स्ट्रॉंग कहा जाता है जानते हैं न आप इसको इसी तरह का सवाल आइसे सी क्लास 10 में आता है आम्स्ट्रॉंग नमबर निभेन नमबर ऐना ऐसा ऐसा लॉजिक बताया जाता है और उसको करने को कहा जाता है तो आता है ऐसा ऐसा प्रोग्राम आता है जो आईसे सी में पुनरो माक्स का आता है फिप्टीन माक्स का तो सीधी बात है बहुत ही सीधी बात है यहां पर हम एक काम कर लेते हैं सीधी सी बात है एवाला में 0 डाल देते हैं और उसके बात यहां पर ए लिक लेते हैं और ए इन्टू तो नहीं होगा इसमें जो भी क्यूं होगा वो उसके साथ क्यूं टूदी पावार इसका मतलब पू हम नहीं डालते तीन बार माल्टिप्याइक कर लेते तो हो जाएगा और उसके बात यहां पर क्या डाल दिया है एन नहीं डालना है ए डालना है और इसमें सिस्टेम.out.println इप अगर जो नंबर है इक्वाल टू ए है तो इसको प्रिंट कर दो के आम्स्ट्रॉंग A.R.M.S.T.R.O.N.G. आम्स्ट्रॉंग प्लास N. आम्स्ट्रॉंग नंबर और अगर नहीं होता तो बहुत ही सीधी लाजिक है बहुत ही सीधी पहले के मुकाबल है यह तो बहुत ही सीधी लाजिक है तो नौट आम्स्ट्रॉंग नंबर तो हाँ यहां पे हम 1 डालते तो 1 तो आम्स्ट्रॉंग नंबर होता है और 153 डालते तो ओ भी आम्स्ट्रॉंग नंबर होते है और 100 डालते तो ओ आम्स्ट्रॉंग नंबर नहीं होते है तो अगर किसी ने इसको लिक लिक लिजिए पहले इसको लिक लिजिए ठोड़िये ठ की आए क्या हैं है रम स्ट्रոंक नमबर के लॉजिक क्या है मतलब यह रिजिट को सेपाज करें और ऊसका क्यूस करिए और फिर सेव नमबर आ जाएगा उन्म्ब्र व्य१ ठीक साव सेपाज दिजित को और ऊसका क्यूस करके उई नमबर आएगा ठीक है यह अथी लिक लिजिए हो जाएगा तो बता दना के लिख लिए हो चुका है रिखा हो चुका है हो चुका है क्या हाँ तो अब सिधी बात है कि हमको वह मैथमेटिक से ज़्यादा नहीं आती इंगलीज भी नहीं आती और कॉंपूटर भी नहीं आती तो हमको यह भी मालूम नहीं है कि कौन सा नंबर आमस्ट्रॉंग है सिर्फ हमको सवाल और लॉजिक दिया गया है कि यह न करता नहीं आ तो हम चाते कि एक से स्टार्ट हो और चलता ही रहे इतना देर तक इतना देर तक साए है ये,ot 21,1,1,1,1.. इतना देता चला देते हैं और इसको ऐसे कर देते हैं और इसमें से हमको Armstrong number का logic लेना है क्या बता रहा है यह साथ range से ओवर हो गया not expected semicolon ठीक है ओ कुछ भी बता रहा है तो बताने दीजिए अब साथ नहीं बताना चाहिए फिर भी बता रहा है यहां पे मैंने I लिख देते हैं और इसको नहीं चाहिए इसको भी नहीं चाहिए और इसको भी नहीं चाहिए इसको चाहिए इसमें लिख देते हैं के list of Armstrong number list of arm कुछ भी अब ऐसा हो चुका है, हो चुका है, हो चुका है, और इसमें एन का कोई नहीं है, तो आई डाल देते हैं, और इसमें भी एन कोई नहीं है, तो आई डाल देते हैं, और एल्स बाले पाट हमको नहीं चाहिए, तो इसको सिधा तरीके से मिटा देते हैं, अब रान कर देते हैं, तो यह सारे नंबर आमस्ट्रोंग है, दुनिया में इतना छोटा नंबर ही आमस्ट्रोंग होता है, और ज्यादा नंबर आमस्ट्रोंग नहीं होता, तो दुनिया में आमस्ट्रोंग नंबर का जो जो अमाउंट है बहुत ही कम है, यह सारे का सारे नंबर आमस्ट्रोंग है, कि देख लिजी एक को काल्कुलेट करके हैं मुझे आपका आवास थोड़ा धिमा आ रहा है कुछ मुझे सुना ही नहीं दा रहा है अगर इंफिनिटी सीरीज में डाले तो तो भी ज़्यादा नहीं आएगा इसमें बीग इंटीजर करेंगे तो भी ज़्यादा नहीं आएगा इस आप एक काम करिये ना आप यहां पे 407 तक आया तो आप गुगुल को पूछ लेजिए इसको पूछ लीजिए कि आमस्ट्रॉं लिस्ट लिस्ट कash तो इसमें एब और इक जहला आचुका यहां पर सोला 3-4 जिल confirmed अबश्मान अबर कौन साहे सारे के सार Index पूछ नहीं है तो अब मैठ वार्ट में डाल डेते हैं तो इस से पूछ लेते हैं कि आप बता गया है यह ही देखिए इस में से सब के सब नंबर आप स्टोंग नहीं है तो फोर अंडर से बेनी लास्ट वाला है ठीक है ठीक है देखिए समझ में आप अपको लॉजिक इसको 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 तो कॉंपाइल करना परेगा ना आप उसको से परेट करके देखिए आप अप एक नंबर बताईए में आपको साइद आपको कुछ भी नहीं आता कॉंप्यूटर का कुछ भी नहीं आता सिब एक्सेल आता है तो मैं एक्सेल को दून लेता हूं और गूगल से आपने साच किया तो एक नंबर बता दिए बोलिए एक नंबर बोलिए वान सीक्स थ्री फोर आप इसको देख लिजिये वान सीक्स 3, 4, एही न, तो इसको अगर करेंगे, तो इसका 1 का, इसका B1 का 2 the power 3, 1 ही होगा, तो यह सारे ऐसे आ चुका है, उसको calculate करके क्या आता है, 3, 0, 8 आता है, देखिए, इसको हमने calculate किया, तो इसमें 3, 0, 8 आता है, auto sum किया हमने, तो A number और A number तो सेम नहीं, यह तो एक काश्य Armstrong हो गया, बताई आप, लेकिन अगर हम यहाप पर 4, 0, 7 डालते हैं, और उसको बात करते हैं, 4, 0, 7, 4, 0, 7, 7, और उसको calculate करेंगे, तो यह बाला तो नहीं है, तो फिर देखे, वो आ गया, ठीक है, तो दुनिया में कुछी number है, जो आमस्ट्रॉंग है, जो उसको आपको बताया, मैंने, और साइद एक और दो number हो सकता है, तो इसको भी हमने ढून लिया, कि यही सारे number हो सकता है, आधान लंबर चेक हो सकता है, कुसी का भी Algysm हो सकता है, उसको आम कर सकते, जो भी एक्जाब में आएगा, उसको हम कर सकते है, तो एक्जान में तो computer नहीं दिया जाएगा, तो हमने आपको सिब लोजिक सम्झाने के लिए किया यहीं बात है, ठीक है, तो हम सोचते हैं कि प्राइम नंबर के बारे में क्या आपको आती है हाँ सर आती है यहां से किसको प्राइम नंबर के बारे में कुछ भी नहीं आता गैलक्सी शिक्स को आती है क्या गैलक्सी शिक्स का नाम क्या है मैंने भूल गया साइड मोचित आपको आता है ठीक है आती है जो तो अच्छी बात है तो प्राइम नंबर किसको कहती है कोई को अच्छी है जेकिए प्राइम नंबर उसको ही कहा जाती है कि जो नंबर टू से स्टार्ट हो और जो नंबर हो ओ मैट डॉट एसक्यू आर्टी स्क्वायर रूट हो के ओ नंबर का और उसके ब्लास वान जो करके होना चाहिए और उसके बाद ये वाला सब के सब हम मिटा देते है और सबी को मिटा देते है और इसमें प्राइम नंबर ढूनना है तो इसको हम एक्टिव कर देते हैं इसको भी एक्टिव कर देते हैं और इसको हम डिलीट कर देते हैं और प्राइम नमबर ढूढना है तो हम कह देते हैं कि अगर अगर वो नमबर है उस नमबर को आई से डिविजिबल करके जीरो आता है इसका मतलब वो डिविजिबल हो जाता है तो फिर आप उसमें प्रिंट आउट हो जाएगा के नॉट प्राइम और यहां पे एक वेरिबल ले लेते हैं के अपिजिकल टू माइनास 10 कुछ भी ले लेते हैं और उसमें अपिजिकल टू वान हो जाएगा टू हो जाएगा इसमें प्राइम नंबर हो चुका है नॉट प्राइम हो चुका है तो यह बुलियान नॉट उल्टा कर देता हूं इसको उल्टा कर देता हूं यह पहले प्राइम ही ढून लेता हूं और उसके बाद फॉल्स ले लेता हूं और अगर ऐसा हो जाता है और उसके बाद और ढूनने की ज़ूरत ही है तो उसको ब्रेक करना परेगा और उसके बाद इप अगर एफ इडिकल टू टू होता है इसका मतलब प्रू तो पहले फॉल्स ही होता है फॉल्स फॉल्स होता है और इसके बाद अगर नहीं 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 थोरा सोचने दिजिए जब भी नमबर डालेंगे तो नमबर अगर किसी से भी नहीं डिविजिबल होगा तो एफ टू ही रहेगा तो तो अगर एफ टू रहता है तो दिखाई देगा कि जो नमबर हमने डाला था वो नमबर प्राइम है और इसका इलाबा एल्स पार्ट में दिखाई देगा कि यह नॉट प्राइम है इसमें भी कुछ डिफिकल्टी अभी भी है तो मैं फिर से रान करता हूँ तो देखिए इसमें मैंने लिस्ट आप अमस्वांग नमबर नहीं है तो थ्री प्राइम नमबर है तो इसमें एंटार एंटार नमबर डाल देता हूँ और उसके बाद एंटार नमबर थर्टीन तो यह प्राइम है और एंटार नमबर फिप्टीन तो यह नॉट प्राइम है नॉट प्राइम यहां पर लिखने की जोड़ात नहीं है तो इसको मिटा देता हूँ सीधी सी बात है और नॉट प्राइम है तो इसमें अगर कुछ डालो के वान डाल दो तो वो प्राइम दिखाए दे रहा है बहुत आजीब बात है तो इसको सिधा करने के लिए हम लिख लेते हैं इप नंबर गेटर देन लेस देन इक्वाल टू लेस देन टू अगर टू से कम है तो फिर उसको नॉट प्राइम बताओ अगर टू से कम है तो उसको नॉट प्राइम बताओ येल सीफ अगर नंबर इक्वाल टू है तो फिर उसको प्राइम बताओ और इसके इलाबा जो भी रह जाता है उसको इसमें डाल दो तो आप अगर रान करेंगे तो माइनस नाइन डालेंगे कहां पर डाल दिया गलती हो गया ही मुझसे है माइनस नाइन डालेंगे तो यह नोट प्राइम है तो यह प्राइम नमबर नहीं है और अगर हम यहां पर 101 डाल देते हैं तो यह प्राइम नमबर है हो गया प्राइम का चेक बहुत इजी तरीके से और असान तरीके से यहां पर बहुत सारे लोग हम कुछ भी डाल दे तो ओ प्राइम है या नौट प्राइम है इसको बता देगा और अगर हम चाहेंगे कि इसमें और एक चीज डालना है तो हम एक और एक चीज डाल देते हैं कि पी इस इकल टू जीरो डाल देते हैं और इसमें लिख लेते हैं के भाईया के P equal to I तो और इसमें लिख नॉट प्राइम divisible by जो divisible है P से divisible है तो एक Q प्राइम नहीं है वो भी बता देगा तो हमने 91 डाल दिया तो 7 से divisible है तो एक प्राइम नहीं है तो आप लोगों का एक होम टाक्स क्या हम दे सकते हैं कि अलोग कि सुना यह नहीं दे रहा है तो आप लोगों को एक काम करना है कि इतने से इतने का between हमको प्राइम नंबा सो करना है मैं जो भी बताओंगा कि हमको को तूथाउजन से 5000 के बिट्वीन प्राइम नमबर्द चाहिए हम को 10 से 50 के बिट्वीन प्राइम नमबर्द चाहिए तो ओ सारे डिस्प्ले करेगा कर सकते हैं कि जी कर सकते हैं तो करके रखना या फिर में करके दिखा दू आभी सब्सक्राइब का मतलब तो मैथेमेटिक्स होता है स्कॉयर डूट का मतलब क्या होता है उसके हिसाब से किया तो यही बात हुआ तो इसको अगर हम चाहते हैं कि इसके बिटूइन चाहिए तो वो कैसे किया जाए तो बात में हमने बताया कि सब सको डिसकरेंगे तो इसमें आक्चुयर होता क्या है कि आपको जो इसका फ्यक्षन होता है अगर 50 ले यहा तो 30 को divisible हो गया 6 तक इसका मतलब 30 का square root होता है 5 point something तो उससे हो गया तो O prime है और हो गया तो prime नहीं है और नहीं हुआ तो prime है यही logic है ठीक है उसी को हमने math का हिसाब से बताया यह first वाला logic है सबसे यह जो इसमें जो complexity analysis algorithm होता है जो BCA में ज़रूर होता है यह complexity algorithm algorithm जो bubble short के हिसाब से quick short q फास्ट है selection short insertion short hip short तो उसी तरह complexity algorithm का एक algorithm है जो फास्ट तरीके से prime को ढूंटा है यह चेक करता है तो मिस्टी यह तहना है math dot square n यह built-in function है यह तो building function है math का a square dot in building function है जो math import math dot java से आता है इसमें sign है cost है बहुत सारे function है अच्छा है ते ते अच्छा है यह तो और भी हमें लिखना है फिर यह इंपोर करती पर यह तो नहीं पर एगा त्रीक है जैसे जावा लेंग को लिखना नहीं परता है उसी तरह किसी किसी में लिखना परता है यह तो रखते हैं आपको कैसे class रागा और आपको आप अपने दोस्तों को जरूर बताए के यह हो रहा है ये फ्री में हो रहा है इसको एटेंड करे and аккуज में इसको दिल चस्ति है तो वह संजे उसको जाने और किसी को भी सिख सकते लेकिन हम बेसिक से हाँ वो पुछ लीजिए इसमें जो झालना के टो बहुत इंगे चाहिट लिया अर तो में तो हम आपको दिखा सकते हैं नेट बीन में यहां पर पोपार्टीज में जाना परेगा और फिर कौन सा पॉपार्टीज में है यहां पर है सिन अ new year is में हिसे यूँजर का मैंथ का नेट बीन से हाई में है तो यहां पर मैं और मैं आपकॉमेंट में है एसमें उसमें वारे हैं और इसमें सूरस वड़ा फाइल लेख सकते हैं motors जो को सुंपोर आपे हैं आपको जर洗तेलों परेखे इसमें यहां पर ही होता है, बील्ड में साइद होगा, क्लास में, हाइए, यही देखिए, हाइड़ाट क्लास, बील्ड में हो गया, यहां पर, देख लिया, और फेली वाला रेलोवाटी किट वाला था, ठीक है, और कुछ पूचना है, हलो, थेंक यू थेंक यू सर वेरी मैच थीक है थीक है तो रख देते हैं हम थीक है थेंक यू गूड़नाइट सर गूड़नाइट